हेलो दोस्तों, आप सभी के साथ बात करेंगे यहाँ पर muthoot finance के बारे में। स्टॉक में जो आज हमें 15 परसेंट की दोस्तों गिरावट देखने को मिली है, उसके पीछे प्रॉपर तरीके से आप रीज़न को अंडरस्टैंडिंग कीजिए और हमको अभी ऐसे सिचुएशन में स्ट्रेटेजी कैसे रखनी चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ। क्या है, काफ़ी निवेशक के कमेंट आ रहे थे कि सर अचानक इस स्टॉक में 15 परसेंट का करेक्शन हो गया और हम प्रॉफिट के बजाय लॉस में चले गए। तो आप यहाँ पर देखिए कि इसमें आपको करना क्या है। मैं आपको जैसे चार्ट पैटर्न दिखा दूँ, जैसे मार्केट ओपन होते ही इसने जो गिरावट दिखाई उसके बाद आप देखिए, खुद ही देख लेना, ये धीरे धीरे आपको अभी अप ट्रेंड करते हुए नजर आएगा और नॉर्मल सिचुएशन के तरफ ही हो सके उतना जल्दी आ जाएगा। अभी देखिए, ऐसा पैनिक होकर बहुत से रिटेल इन्वेस्टर बेचकर निकल जाते हैं। आपने रिजल्ट देखिए डाउन आए थोड़े बहुत क्वार्टरली एंड ईयरली बेसिस पर, ये हमने ऑब्जर्व किया, बट आपने ये चीज़ देखी ही नहीं कि इस कंपनी की स्ट्रेटेजी क्या है और कंपनी फ्यूचर में क्या करने के लिए यहाँ पर तैयार है। अभी लॉस में भी बेचकर कोई लोग निकलेंगे भी, बट ये कोई सही तरीका नहीं है। आप यहाँ पर प्रॉपर जैसे देखें इसके बिजनेस को, तो कंपनी एक नेक्स्ट परफॉर्मेंस के अंदर आने के लिए तैयार है और उसके पीछे का सबसे बड़ा रीज़न यहाँ पर इसके जो 17% प्रॉफिट को ड्रॉप हुआ वो देखा गया, बट आपने ये नहीं देखा कि इस कंपनी ने यहाँ पर क्या किया है। 150 ब्रांचेस अक्टूबर में ओपन करने के बारे में कहा गया है। तो ये सबसे पॉजिटिव चीज़ें हैं, इसको निगलेक्ट मत कर कर चलना। इन फ्यूचर ये कंपनी बहुत अच्छा रिटर्न देगी। और लॉस कब होता है किसी को भी, जब आप यहाँ पर लॉस को एक्सेप्ट करते हैं। आप एक्सेप्ट मत कीजिए, थोड़ा रुकिए, इस कंपनी को टाइम दीजिए, आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट ये कंपनी जनरेट कर कर देगी। अब जो लोग ये समझ रहे हैं और ये वीडियो देख रहे हैं, पूरा अंडरस्टैंडिंग कर रहे हैं, उनको कभी भी यहाँ पर फिक्र नहीं होगी कि muthoot finance में करना क्या है और इस कंपनी से हम यहाँ पर उम्मीद कैसे रखें। कंपनी के आप डिसीजन देखिए, मैंने अब तक जैसे आपको अपडेट में बताया कि muthoot finance ने एक्विजिशन, डेवलपमेंट या हम यहाँ पर कहें कि एक्सपांशन के लिए बहुत बड़ी कोशिश की है और लगातार चल रहा है। थोड़ा प्रॉफिट के अंदर आप यहाँ पर काफ़ी दिनों के बाद यहाँ पर आप देख पाएंगे, बोलते तो मंथ्स लगेंगे कुछ, बट कंपनी एक अच्छे इंप्रूवमेंट के अंदर आ जाएगी। बस इतना ही कहूँगा कि आप यहाँ पर इसमें फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं, अब तक नहीं लिए तो थोड़ा आप यहाँ पर पोजीशन देखकर इसमें इन्वॉल्व हो सकते हैं। और चार्ट पैटर्न वगैरह आप देखेंगे तो स्टॉक ने बहुत बड़ी गिरावट दिखाना स्टार्ट की है, क्योंकि इसका जो फिफ्टी लो है देखिए वो है नाइन हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ का, तो उसके नीचे मिल जाए तो बहुत अच्छा रहेगा। अभी फ्रेश एंट्री के लिए थोड़ा रुकना, और आप चाहते भी है इसमें लॉन्ग टर्म के लिए रहना तो आप पोजीशन अभी से भी बना सकते हैं। मैं आपको लॉन्ग टर्म की बात बार-बार इसलिए कर रहा हूं क्योंकि टाइम पीरियड एक कंपनी लेगी और उसी के बाद आपको रिटर्न देगी, ये बात याद रखना। Thank you so much दोस्तों।